एक या एक से अधिक समान अर्थ वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द कहते हैं। और आज हम इस वीडियो के अंदर धरती का पर्यायवाची शब्द या धरती का समानार्थी शब्द के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि धरती का पर्यायवाची शब्द या धरती का समानार्थी शब्द क्या होता है। दोस्तों, धरती का पर्यायवाची शब्द या धरती का समानार्थी शब्द होते हैं जमीन, धरा, भूमि, पृथ्वी, पृथु, वसुधा, रतनवती, इंडिका, सहा, अचल किला, कु, गोत्रा, धारिणी, गंधवती, इंडा, इंडिकांता, सर्वसहा, वसुमती, उर्वी, रतनवती, गो, इलिका, रतनगर्भा, वसुंधरा, भू, धरणी, धरित्री, रसा, जया, अवनी, मोदिनी, जगती, भूई, उरा, धरणीधरा, इला, भूमंडल, धारित्री, खगवती, खंडिनी, भूतधात्री आदि सभी धरती के पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द होते हैं। इसके अलावा साथ ही हम धरती के बेस्ट पांच रोचक तथ्य भी जान लेते हैं। तो धरती के पांच बेस्ट रोचक तथ्य होते हैं। पहला रोचक तथ्य, क्या आपको पता है कि धरती के कुल 100% में से इकहत्तर प्रतिशत भाग में पानी रहता है और बचा हुआ उनतीस प्रतिशत भाग ही जमीन है, जिसे भूमि कहा जाता है। दूसरा रोचक तथ्य, क्या आपको पता है कि धरती की उत्पत्ति चार पॉइंट चौवन अरब वर्ष पूर्व हुई थी? तीसरा रोचक तथ्य, क्या आपको पता है कि प्राचीन समय में एक महाराजा हुआ करते थे जिनका नाम महाराजा पृथु था और इनके नाम पर ही धरती यानी पृथ्वी का नाम रखा गया है और यही कारण है कि इसे पृथ्वी भी कहा जाता है। चौथा रोचक तथ्य, यह तो आपको मालूम ही होगा कि एक वर्ष में कितने दिन होते हैं, यानी कुल तीन सौ पैंसठ दिन। मगर इन दिनों का अनुमान धरती के सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने से किया जाता है। पांचवा रोचक तथ्य, क्या आपको पता है कि पृथ्वी की जो ऊपरी सतह है वह एक ठोस के रूप में होती है? क्यों यहाँ पर पत्थर और मृदा मिलते हैं? दोस्तों, इस तरह से हमने इस वीडियो के अंदर धरती का पर्यायवाची शब्द या धरती का समानार्थी शब्द के बारे में जान लिया है। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है जो इस पर्यायवाची शब्द से जुड़ा हुआ है तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपको निश्चित रूप से उत्तर मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप पर्यायवाची शब्दों के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप विभिन्न तरह के पर्यायवाची शब्दों या समानार्थी शब्दों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।